जय श्री कृष्णा। आज उस पिता की पलकें खुशी और गम में भीगी थी, क्योंकि आज उसकी उस बेटी की विदाई थी जो कल तक उसके घर को महकाया करती थी। कन्यादान हुआ जब पूरा, आया समय विदाई का। हंसी खुशी सब काम हुआ था, सारी रस्म अदाई का। बेटी के उस कातर स्वर ने बाबुल को झकझोर दिया। पूछ रही थी पापा तुमने क्या सचमुच में छोड़ दिया? अपने आंगन की फुलवारी मुझको सदा कहा तुमने, मेरे रोने को पल भर भी बिल्कुल नहीं सहा तुमने। क्या इस आंगन के कोने में मेरा कुछ स्थान नहीं? अब मेरे रोने का पापा तुमको बिल्कुल ध्यान नहीं। देखो अंतिम बार देहरी लोग मुझे पुजवाते हैं, आकर के पापा क्यों इनको आप नहीं धमकाते हैं। नहीं रोकते चाचा ताऊ भैया से भी आस नहीं, ऐसी भी क्या निष्ठुरता है कोई आता पास नहीं। बेटी की बातों को सुन के पिता नहीं रह सका खड़ा, उमड़ पड़े आंखों से आंसू बदहवास सा दौड़ पड़ा। कातर बछिया सी वह बेटी लिपट पिता से रोती थी, जैसे यादों के अक्षर वह अश्रु बिंदु से धोती थी। माँ को लगा गोद से कोई मानो सब कुछ छीन चला, घर की फुलवारी से कोई फूल सभी ज्यों बीन चला। छोटा भाई भी कोने में बैठा बैठा सुबक रहा, उसको कौन करेगा चुप अब वह कोने में दुपक रहा। बेटी के जाने पर घर ने जाने क्या क्या खोया है, कभी न रोने वाला बापू फूट फूट कर रोया है। बेटी की विदाई पर जमाने ने कहा बोझ हल्का हो गया। जमाने को क्या पता बाप का दिल कितना भारी हो गया। धन्यवाद।